बच्चों, आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन 58 वेक्टर्स में, जिसमें क्वेश्चन ये बोला गया है कि normal reaction N is a force exerted by the surface, यानी कि एक ये इंक्लाइन प्लेन 37 डिग्री सेंटीग्रेड पर 1 किलोग्राम का मास यहाँ रखा हुआ है, ब्लॉक रखा हुआ है। तो हमें एक्स और वाई कंपोनेंट निकालने हैं इस ब्लॉक के। देखिए, तो एक्स कंपोनेंट हमारा ये हो जाएगा, वाई कंपोनेंट ये हो जाएगा। तो वाई का रिवर्स वाई डैश, एक्स का रिवर्स एक्स डैश। तो यहाँ पर हमको इसके कंपोनेंट पता करने हैं, हालाँकि इसका ऑप्शन वन सही है। तो देखिए कैसे इसको करते हैं। सबसे पहले हमें जो गिवन है उससे हमने एक डायग्राम बना लिया। अब यहाँ पर देखिए हमने एक डायग्राम बनाया है, ये बॉक्स है, ये बॉक्स का वेट हमेशा डाउनवर्ड काम करता है mg, तो इसके दो कंपोनेंट हो जाएंगे mg sin theta और mg cos theta. तो अगर ये एंगल 37 है तो ये भी एंगल 37 हो जाएगा मैथमेटिकली। तो ये हो जाएगा एंगल के साथ वाला mg cos 37 और ये mg sin 31। अब हमको x component ये इस डायरेक्शन में जो फोर्स काम कर रहा है वो चाहिए और y direction में जो फोर्स काम कर रहा है वो चाहिए। तो देखें, अगर हम इस एंगल को देखिए, अब ये वाला जो लाइन है और ये वाली लाइन है 90 डिग्री के एंगल पर झुका हुआ है। अगर ये 37 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा 53, क्योंकि पूरा 90 डिग्री है। अब हम बात कर लेते हैं ये कंपोनेंट हमको चाहिए और ये कंपोनेंट चाहिए। तो देखें, अगर हम इसकी बात करते हैं, ये हॉरिजन, ये वर्टिकल डाउनवर्ड है और ये वर्टिकल जो है ये हॉरिजॉन्टल है, तो इन दोनों के बीच कितना एंगल बनना चाहिए 90 डिग्री का। अब ये हमारा थर्टी सेवन अगर ये है तो इससे ये कंपोनेंट 90 भी ये भी बना रहा है 90 डिग्री, आप देख सकते हैं। तो अगर ये 37 है तो ये कितना हो जाएगा 53, और अगर ये 53 है तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो ये 53 तो ये 37। अब फिर ध्यान देते हैं, ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स और ये दोनों 90 डिग्री पर है, तो ये 37 है तो ये 53 हो जाएगा। खैर, उसकी हमें ज़रूरत तब पड़ेगी जब इस नॉर्मल कंपोनेंट का हमें एक्स और वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट चाहिए, क्योंकि यही वो पूछ रहा है। तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स 8 न्यूटन है, इसका हॉरिजॉन्टल एन कॉस 53 होगा क्योंकि ये एंगल 53 बन रहा है। ठीक है, एंगल एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए ये हॉरिजॉन्टल है, ये वर्टिकल है, इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है। ये 37 तो ये 37 तो ये 53 हो जाएगा, 90 माइनस कर लेंगे। अब अगर बात करते हैं इस वाली लाइन और इस वाली लाइन की, तो इसके बीच में भी एंगल 90 डिग्री का बन रहा है, तो ये 53 तो ये 37। अब ये लाइन और ये लाइन भी 90 डिग्री का एंगल बना रही है, तो 37 ये होगा तो 53 ये होगा। तो हमें यही चाहिए था, नॉर्मल कंपोनेंट का ये कंपोनेंट नॉर्मल जो रिएक्शन फोर्स है इसका ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट, तो ये कंपोनेंट देखिए बेस हमको मिल गया इसका, ये वाला बेस, तो बेस से हमेशा कॉस बनता है तो एन कॉस 53, और ये वर्टिकल कंपोनेंट है तो एन साइन 53। अब यहाँ पर देखिए एक्स कंपोनेंट हमारा क्या बन जाएगा, जो रिक्वायर्ड क्वेश्चन का आंसर है, माइनस, क्योंकि देखिए ये निगेटिव एक्स में है, minus N cos 53 degree. तो एन की वैल्यू 8 है और कॉस 53 की वैल्यू थ्री बाई फाइव होती है, तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का 4.8 न्यूटन। ये पहला आंसर हो गया। इसकी बात करें तो एन साइन 53 वाई कंपोनेंट हो जाएगा प्लस में, क्योंकि ये ऊपर है ना तो प्लस में रहेगा, तो एन की जगह हम रख दें 8 और साइन 53 की वैल्यू हो जाएगी फोर बाई फाइव, तो ये आंसर जो है अप्रॉक्स 6.4 न्यूटन के आ जाएगा। यही हमारा आंसर था एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। गुड बाय बच्चों।